जी, iOS के अंदर हमने एक सिंपलेस्ट टेबल व्यू ज़रूर देखा है। आ, इस सेशन के अंदर हम iOS पे देखते हैं कि एक टेबल व्यू के साथ मैं इमेजेस को किस तरह से एम्बेड करवा कर शो करवा सकता हूँ, यानी टेबल व्यू विद इमेजेस को हम हैंडल करेंगे। तो यूआई पे मौजूद हूँ, बैक एंड कोड पर आते हैं सबसे पहले, और आने के बाद हमें डेलीगेट्स एंड सोर्स का इस्तेमाल करना है टेबल व्यू पे, ठीक है। तो डेलीगेट एंड सोर्स का इस्तेमाल ज़रूर हम करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम टेबल व्यू ऐड करवा लेते हैं। तो इसके लिए हम ऑब्जेक्ट पर आएंगे और यहाँ से टेबल व्यू ऐड करेंगे। तो ये here it is table view, ये रहा, मैंने इसे ड्रॉप किया। ड्रॉप करने के साथ ही साथ हम इसे चारों डायमेंशन पर फिक्स कर देते हैं। तो मैंने इस प्रॉपर्टी के ऑप्शंस के साइड से चारों डायमेंशन पर ज़ीरो सेट किया ताकि ये ओवरऑल स्क्रीन पर सेट हो जाए, और इसने अपने आप को एडजस्ट कर लिया। उसके बाद आप प्रॉपर्टी पे जाओगे और प्रॉपर्टी में जाने के बाद यहाँ लिखा हुआ प्रोटोटाइप सेल, इसको आप वन कर दोगे तो प्रोटोटाइप सेल यहाँ पर वन ऐड हो चुका है। इसको आप ड्रॉप कर लो इस तरह से, I mean drag कर लो, तो इसकी विड्थ और हाइट सेट हो जाएगी और मल्टीपल टाइम उसे रिपीट किया जा सकेगा। तो जब आप इस टेबल को अपने कंट्रोलर से एडजस्ट करेंगे, जैसे ये टेबल व्यू है, हमने इसको यहाँ से ड्रैग किया इस कंट्रोलर पे, तो ये लिखा आ रहा है डेटा सोर्स। मैंने डेटा सोर्स को लिया और दोबारा ड्रैग किया और डेलीगेट ऐड करा दिया। तो डेटा सोर्स एंड डेलीगेट को इस्तेमाल करने की वजह टेबल व्यू पे प्रीवियसली सेशन पे भी हमने देखा था, जब हमने सिंपलेस्ट वे पर देखा था टेबल व्यू को, कि हम वहाँ से एक रिलेशन बना रहे होते हैं डेलीगेट के जरिए कि हमारे कंट्रोलर में इसके अंदर वो इमेजेस और टेक्स्ट ऐड होंगे जो हम बैक एंड लॉजिक पे डिफाइन करेंगे। ओके, ये करने के बाद आ, कुछ मज़ीद चीज़ें भी इसमें ऐड करवाने की ज़रूरत है, जो चीज़ आप दिखाना चाह रहे हो। तो मैं इमेज और लेबल लूँगा यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर एक इमेज व्यू ऐड कराया इस आ, सेल के अंदर, जिसका नाम हम आइडेंटिफायर वेरिएबल सेल रखेंगे, ये टैग है हमारा। तो मैंने इसे इस तरह से एडजस्ट कर दिया और जो भी आप विड्थ और हाइट देना चाहते हैं वो आप वहाँ पर दे सकते हो। और उसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर एक लेबल ऐड कर दिया। तो एज लाइक this, label को आप जो साइज़ देना चाहते हैं वो आप साइज़ दे सकते हो। इनिशियली इसमें लेबल लिखा हुआ है, आ, वो लेबल मैंने यहाँ से हटा दिया और इस वक्त यहाँ पर लेबल मौजूद है। अच्छा, डेलीगेट्स का कॉन्सेप्ट हम जान चुके हैं। हमें क्या करना है, मल्टीपल इमेजेस विथ लेबल्स यहाँ पर शो करवानी है इस टेबल व्यू के अंदर। तो लिहाजा हमें सबसे पहले इमेजेस ऐड करवाने की ज़रूरत है। तो इमेजेस ऐड करवाने के लिए मैं अपने प्रोजेक्ट के एसेट पर आऊँगा और यहाँ पर आने के बाद हम अपने डेस्कटॉप पर आएंगे मैक ओ एस के, और यहाँ पर कुछ इमेजेस आप देख रहे हो, जैसे कि डबल ए है और इसी तरह से। तो ये तमाम इमेजेस मैं एक एक करके ड्रॉप करता जा रहा हूँ। इन तीन इमेजेस को यूज़ करेंगे हम, आप चाहें तो मल्टीपल इमेजेस यूज़ कर सकते हैं एक साथ। तो मैंने तीन इमेजेस यहाँ पर ऐड करवा दी और उसके बाद हम अपने यू आई पे वापस आ जाते हैं, main story board and Finally back है। तो सबसे पहले हमें अपने कंट्रोलर पर उन डेटा सोर्स और डेलीगेट को इनहेरिट करना है जिसके लिए टेबल व्यू का हम इस्तेमाल यहाँ पर कर रहे हैं। तो मैंने कॉमा प्रेस किया और सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे U I table view data source and delegate. तो ये रहा डेटा सोर्स यहाँ पर आ रहा है। फिर कॉमा प्रेस किया, उसके बाद लिखा मैंने U I table data source तो हम ले चुके हैं, तो मैं U I table view delegates लूँगा क्योंकि इन्हीं दोनों चीज़ों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद आ, हमारे पास वेरिएबल्स नहीं है, हम वेरिएबल्स एक एरे यूज़ करेंगे जिसमें हम उन इमेजेस को यूज़ करेंगे जिन इमेजेस को हम टेबल व्यू पे दिखाना चाह रहे हैं, उनके नेम्स यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो हाँ, तो मैं यहाँ पर आता हूँ और एक वेरिएबल बनाता हूँ और उसका नाम मैंने रख दिया इमेजेस ओन, ठीक है, और ये एक लिस्ट के फॉर्म पर तमाम वैल्यूज़ को होल्ड करेगी।
वो डेलीगेट और डेटा सोर्स
अच्छा, जो मेरी इमेजेस के नाम हैं वही मैं यहाँ पर स्टोर कर रहा हूँ क्योंकि टेक्स्ट में मैं वही दिखाऊंगा, ठीक है। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर चीज़ों को चेंज कर सकते हैं, यानी double A double B double C he images के नाम है तो वही मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद अगर आप अपने you I table source या टेबल डेलीगेट्स पे आप जाओ तो ये हमारा U I table sorry table view data source है और उसके बाद U I table view delegates है। तो जब आप डेटा सोर्स पर अल्ट प्रेस कर कर एंटर करोगे या विंडो प्रेस करके करोगे अगर आप वर्चुअल मशीन पे काम कर रहे हो, तो इसके कुछ मेथड्स यहाँ पर आएंगे। उन्हीं दो मेथड्स को हम इस्तेमाल करते हुए अपने रिकॉर्ड को विजुलाइज कराएंगे। तो सबसे पहला मेथड आपको इस पर क्लिक करने के बाद, यानी मैंने विंडो के साथ जब क्लिक किया तो सबसे पहला मेथड हमें यहाँ पर दिख रहा है जो नंबर ऑफ सिलेक्शंस रॉस का है, तो वो, और उसके साथ ही साथ नीचे अगर आप आओ तो यहाँ पर इंडेक्सेस पाथ मिलेगा आपको एक और मेथड का, ठीक है। तो अगर मैं नीचे आऊँ तो व्यू ये रहा हमारे पास, ठीक है ना, इंडेक्सेस पाथ। तो इन दोनों मेथड्स को मैंने यहाँ से विंडो सी से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं अपने यू आई पे वापस आता हूँ, ठीक है, क्योंकि इन्हीं मेथड्स को जो कि ओवरलोडेड मेथड हैं मैं अपने व्यू पे इस्तेमाल करूँगा ताकि रिकॉर्ड को शो करवा सकूँ। तो मैंने दोनों को विंडो we के साथ यहाँ पेस्ट किया। इसकी बॉडी हमें कर्ली ब्रैकेट के साथ बनानी होगी, ठीक है, तो एज लाइक this. तो ये सिंपलेस्ट तरीका था उन दोनों मेथड्स को यहाँ पर यूज़ करने का। आप चाहें तो डायरेक्टली ये मेथड लिख भी सकते हैं, लेकिन मैंने वहाँ से जाकर दिखाया ताकि आप ईज़ के साथ एडवांस पर जब आप काम करोगे टेबल व्यू पर तो वहाँ से वो तमाम मेथड जो ओवरलोड किए हैं उसे आप यूज़ कर सकते हो। तो पहला मेथड हमारे पास रिटर्न का है कि टेबल व्यू पर हम किन चीज़ों को रिटर्न करवाना चाहते हैं। तो मैं इमेजेस ओन को करवाना चाहता हूँ, तो लिहाजा इसके लिए हम यहाँ पर रिटर्न करवाएंगे, रिटर्न जो भी हमारे इमेजेस का काउंट है, तो जितने काउंट है उन तमाम को हम यहाँ पर रिटर्न करा देंगे। जबकि सेकंड जो है वो इमेजेस के पाथ का है या उन टेक्स्ट्स के पाथ का है जिनको आप इस्तेमाल करना चाहते हो। क्योंकि मैं यहाँ पर इमेजेस यूज़ करना चाहता हूँ तो इसके लिए हम एक आइडेंटिफायर भी बनाएंगे और उन आइडेंटिफायर को या उस सेल को वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। लिहाजा इसके लिए मैं जूम आउट करके दोबारा यू आई पे वापस जाऊँगा ताकि हम वहाँ पर सेल का नाम दे सकें जब भी हम टेबल व्यू पर काम करते हैं। तो जब आप not this one, तो जब आप इस पर क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी पे वापस जाओगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो प्रोटोटाइप लिखा हुआ है, और साथ ही साथ जब आप इसके इस एरिया पर क्लिक करोगे जिस पे मैंने इमेजेस वगैरह ऐड की थी, जहाँ पर मैंने क्लिक किया है, तो आप देख रहे हो यहाँ पर आइडेंटिफायर है। तो इस आइडेंटिफायर का नाम प्रीवियस सेशन पर जब मैं सिंपलेस्ट तरीका बता रहा था तो वहाँ पर भी मैंने सेल या सेल वन यूज़ किया था, तो आप कोई भी नेम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ये नेम लिखने के बाद मैंने एंटर प्रेस किया, आ, अपने बैक एंड कोड पर वापस आऊँगा जिस पर हम काम कर रहे थे। ओके, अब यहाँ से हमारा काम शुरू होगा। तो मैंने अब एक वेरिएबल बना लिया सेल के नाम से, और अब हम टेबल व्यू को कॉल करेंगे। यहाँ पर मैंने कॉल किया table view dot D Q reusable cell, ठीक है। तो रीयूजेबल सेल यहाँ पर हम लेंगे और विद आइडेंटिफायर यहाँ पर हम अपने आइडेंटिफायर का नाम रखेंगे जो कि क्या है, सेल है, अभी हमने लिखा। और उसके बाद हमारे पास एक पैरामीटर आएगा फॉर का, जहाँ पर हम इंडेक्सेस पाथ बताएंगे। तो मैंने कहा for index path as my view cell, ठीक है। उसके बाद हम cell dot my image use करेंगे कि जिसके ज़रिए से आप अपनी इमेजेस को यहाँ पर कॉल कर पाओगे। तो ओके, तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो माई व्यू सेल जब मैंने यहाँ लिखा तो यहाँ एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि ये वो कंट्रोलर या व्यू सेल टेबल होगी जो बैक एंड कोड के लिए होती है। जब आप ऐड करवाओगे तभी आप अपने टेबल व्यू पे रिकॉर्ड को शो करवा सकोगे। मज़ीद आसान करते हैं, जब हम मेन स्टोरी बोर्ड पर आते हैं तो यहाँ पर हमारा डिफ़ॉल्ट व्यू था। इस डिफ़ॉल्ट व्यू पे टेबल व्यू को मैंने ऐड करवाया है। तो जब मैंने टेबल व्यू को ऐड करवाया तो टेबल व्यू पर जब मैं व्यू ऐड कराता हूँ तो उसका बैक एंड कोड भी होता है, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। लिहाजा इसके लिए मैं इस कंट्रोलर पे क्लिक करके फाइल पे जाऊँगा और एक न्यू फाइल ऐड करवाऊंगा टेबल व्यू सेल के लिए। तो मैंने कोका टच पे क्लिक किया। अब एक कंट्रोलर नहीं है क्योंकि मुझे टेबल व्यू सेल यूज़ करना है, क्योंकि टेबल व्यू पर रिकॉर्ड दिखाना है। तो इसके लिए हम नीचे आएंगे, ये लिखा हुआ है my U I table cell, ये मैंने लिया और यहाँ पर वही नेम मैंने पेस्ट कर दिया जो नेम मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो कोई वहाँ पर मैंने टाइप किया है। तो वो मैंने टाइप किया है माई व्यू सेल, ठीक है। और उसके बाद मैंने इसको ऐड करवा दिया। तो उसी प्रोजेक्ट में, जी हाँ बिल्कुल उसी प्रोजेक्ट में करवाना है, ये मैंने ऐड करवा दिया। उसके बाद आ, अभी हम इस क्लास को यूज़ ज़रूर करेंगे एट लास्ट, लेकिन पहले हम यू आई पे वापस आ जाते हैं अपने उस कोड के जिसमें हम काम कर रहे थे। तो आप देख रहे हो कि ये एरर यहाँ पर जा चुका है। अब ये जो माई इमेज यहाँ पे मैं वेरिएबल इस्तेमाल कर रहा हूँ ना, ये माई इमेज वेरिएबल वही होगा जो मैं सेल के अंदर जाके डिफाइन करूँगा। जो मैंने इमेजेस का एक ऑब्जेक्ट लिया और लेबल का लिया, उन दोनों को यहाँ पर कॉल करते हुए अपने टेक्स्ट को फिल करना है। लिहाजा अब मेन स्टोरी बोर्ड पर वापस आने के बाद मैं इस कंट्रोलर पे क्लिक करूंगा और जब मैं इस सर्कल पे जा रहा हूं तो अभी आप देखो कि वो डिफ़ॉल्ट वाला का, वो कंट्रोलर व्यू आ रहा है ना जिस पे हम काम कर रहे हैं, लेकिन अभी मुझे सेल पर आना है। लिहाजा प्रॉपर्टी पे चलते हैं। प्रॉपर्टी पे आने के बाद ये लिखा हुआ व्यू कंट्रोलर, यहाँ से मैंने अपने टेबल सेल पे क्लिक किया और अब यहाँ पर आ रहा है व्यू tableview. तो अब यहाँ से ओके समथिंग रॉन्ग, ये सेल है, तो मैंने यहाँ पे ले लिया my view cell जब मैंने इमेजेस पे क्लिक किया। अब देखो ये लिखने के बाद मैंने एंटर प्रेस किया और अब यहाँ से जाऊँगा मैं अपने प्रोजेक्ट पर और यहाँ से हम लेंगे my view cell, ठीक है, ताकि मैं इस पर अब वो वेरिएबल डिफाइन करूँ जिस वेरिएबल को मैं वहाँ यूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने इमेज व्यू पे क्लिक किया, इसे ड्रॉप किया, देखें यहाँ पे ड्रॉप हो गया सेल के ज़रिए से। अब मैंने इसका नाम वही रख दिया जो वहाँ पे मैं कॉल कर रहा था, माई इमेज। इसके बाद हमारे पास एक लेबल है, तो मैं लेबल को भी यूज़ करूँगा, वो रहा ये रहा, मैंने इसको यहाँ ड्रॉप किया और इसका नाम रख दिया माई लेबल। That's it, दोनों हो गए। वापस चलेंगे अपने कंट्रोलर पर, पहले वाले जिस पे हम लॉजिकली डिफाइन कर रहे थे दोनों मेथड को। तो मैं व्यू कंट्रोलर पर वापस आता हूँ। अब आप देखें जब मैं सेल लिखता हूँ दोबारा डॉट my images, ठीक है, डॉट, और उसके बाद हमें यहाँ पर इमेज कॉल करना है। तो इसके ज़रिए से अब आप यहाँ पर इमेज सेट कराओगे। तो मैंने लिखा you I image, image का क्या नाम है वो बताओगे। तो इमेज के जो नाम है वो इमेजेस ओन के नाम से लिस्ट पे मौजूद हैं। तो यहाँ पर लिखा मैंने इमेजेस ऑन और उसके बाद उसके इंडेक्सेस, तो indexes path dot rows, rows के ज़रिए से वो तमाम इंडेक्सेस आ जाएंगे उसमें। और उसके बाद प्लस साइन से कॉन्कैटिनेट करके आप उसके एक्सटेंशन बना बता दोगे। तो एक्सटेंशन हमारे डॉट जे पी जी है, बाकी आपके जो भी एक्सटेंशन हो आप यहाँ पर वो डिफाइन करेंगे। और एट लास्ट हम अपने सेल को रिटर्न करा देंगे इस फंक्शन के लिए। That's it. तो इस तरह से आपने अपने सेल को रिजर्व करवा दिया है कि वो सेल वहाँ पर किस तरह से काम करेगा। अच्छा, माई इमेजेस वेरिएबल मुझे देखना पड़ेगा मैंने क्या लिखा है यहाँ पर। माई इमेज लिखा था भाई मैंने, तो मुझे वही चीज़ वहाँ पे भी लिखनी होगी।
Okay, just put the extra space here. और अब हम अपने सिमुलेटर को रन करते हैं और देखते हैं कि क्या मैंने जो तीन इमेजेस यूज़ की हैं जिसके टेक्स्ट में डबल ए, डबल बी और डबल सी यूज़ करना चाह रहा हूँ बाय टेबल व्यू सेल, क्या मैं डिस्प्ले कर पा रहा हूँ। ओके, here it is. तीनों इमेजेस हमारी यहाँ पर आ चुकी हैं, आपको दिख रहा है, लेकिन टेक्स्ट यहाँ पर नहीं दिख रहा है। इसका मतलब है कि टेक्स्ट वेरिएबल पर हमने कोई चीज़ मिस की है। तो मैं अपने व्यू कंट्रोलर पर वापस जाऊँगा और हमें यहाँ पर अंडरस्टैंड करना है कि मैंने सिर्फ इमेजेस के बारे में बताया लेकिन टेक्स्ट के बारे में तो बताया ही नहीं है। तो अब मुझे लिखना होगा सेल डॉट my label, ठीक है, और label dot text equal to जो आपके एरे का नाम है, तो मैंने लिखा images on indexes path dot rows. तो जो भी इसके रॉ में नेम्स हैं यानी double A, double B, double C, वो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगे लेबल पर। लिहाजा ये लिखने के बाद सिमुलेटर को ऑफ करके दोबारा ऑन करते हैं। And here it is. तो इस तरह से टेबल व्यू को हमने व्यू सेल के इस्तेमाल के ज़रिए से यहाँ पर इमेजेस के साथ हैंडल किया कि आप मल्टीपल इमेजेस को मल्टीपल टेक्स्ट के साथ आ, जो भी अब आपकी डिज़ाइनिंग है, जिस डिज़ाइनिंग को आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उसके ज़रिए से डिस्प्ले करवा सकते हैं। अगर मैं क्विक रिव्यू दूँ तो सबसे पहले हमने अपने मेन स्टोरी बोर्ड पर यू आई पर टेबल व्यू ऐड करवाया। टेबल व्यू के अंदर हमने आ, एक प्रॉपर्टी से टैग ऐड करवाया, ठीक है। आ, उस टैग के अंदर हमने देखा आ, कि हमारे पास प्रोटोटाइप सेल ऐड करवाया और उसके अंदर फिर हमने इमेज और लेबल यूज़ की। इस इमेज और लेबल के वेरिएबल को हैंडल करने के लिए हमने आ, फाइल एक ऐड करवाई, ठीक है। जब आप जब भी आप एक व्यू कंट्रोलर लेते हो तो आपको याद होगा कि व्यू कंट्रोलर के लिए आप बैक एंड पे भी कंट्रोलर का व्यू लेते हो, लेकिन इस वक्त हमने यहाँ पर टेबल व्यू सेल लिया जहाँ पर हमने वेरिएबल्स बनाया और जो डिफ़ॉल्ट तौर पर हमारे पास कंट्रोलर था बैक एंड का, उसके अंदर हमने एरे यूज़ किया, लिस्ट यूज़ किया I mean, और उसमें हमने table view data source and delegate का इस्तेमाल किया जो कि टेबल व्यू के कंट्रोलर के साथ एक रिलेशन बनाता है। इसके डिफरेंट मेथड्स थे, उन मेथड्स में से दो मेथड्स हमने यहाँ यूज़ किए जो एक लिस्ट के काउंट को रिटर्न करता है और दूसरा उसको डिस्प्ले करवाने के लिए मदद देता है according to the index number. और उस बेस पर एट लास्ट हमारे पास ये रिजल्ट डिस्प्ले होकर आया जो हमने यहाँ पर एट लास्ट देखा।